नमस्कार, आप सभी eBSc से जुड़ चुके हो। पिछले लेक्चर में एक्सरसाइज थर्ड ए कंप्लीट कर ली कर ली थी और आज एक्सरसाइज थर्ड बी करेंगे। तो थर्ड बी में कुल है सात प्रश्न दिए हुए हैं, जिनमें से दूसरा प्रश्न 2014 और 2016 में आया हुआ है और तीसरा प्रश्न 2014 और 2010 में आया हुआ है। चौथा प्रश्न है वो 2012 में आया हुआ है। तो इसकी एक विधि है, उस विधि का नाम है विशिष्ट समाकल। विशिष्ट समाकल विशिष्ट समाकल में दो फॉर्मूले भी लगेंगे। एक बटा डी का मतलब होता है एक बार समाकलन करना और एक बटा डी स्क्वायर का मतलब होता है कि दो बार समाकलन करना। एक बटा डी क्यूब का मतलब होता है तीन बार समाकलन करना। और डी की पावर एन एक्स की पावर एन बटा डी एक्स का मान होता है फैक्टोरियल एन। अब विशिष्ट समाकल यानी पर्टिकुलर इंटीग्रेशन पी आई बराबर एक बटा एफ डी इंटू क्यू। अब क्यू को x की पावर n के लिए मानेंगे, x की पावर q बराबर मानेंगे x की पावर n के लिए। पी आई क्या होगा, पी आई बराबर एक बटा D square minus A square और डी डैश का स्क्वायर और ऊपर है एक्स स्क्वायर। तो नीचे में से डी स्क्वायर कॉमन लेंगे, यहाँ बचेगा एक माइनस यहाँ बचेगा ए स्क्वायर डी डैश का स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर और एक्स की पावर एन ऊपर है। अब इस पूरे को ऊपर लेंगे तो इसकी होल पावर हो जाएगी माइनस वन, एक बटा डी स्क्वायर ब्रैकेट एक minus A square D dash का स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर की होल पावर माइनस वन। अब इस सीरीज को ओपन कर देंगे, सीरीज को ओपन करेंगे तो one plus A square D dash का स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर और एस शून्य आगे चलते जाएंगे इंटू एक्स स्क्वायर। अब एक्स स्क्वायर के इसके अंदर गुणा कर देंगे तो X square plus A square D dash का square upon D square into X square. तो एक बटा डी स्क्वायर और एक्स स्क्वायर दे दिया। अब एक्स स्क्वायर का दो बार समाकलन करेंगे तो आएगा एक्स की घात चार बटा बारह। अब एक्सरसाइज थर्ड बी है, ये इसकी थी थ्योरी। एक्सरसाइज थर्ड बी में सबसे पहला प्रश्न दिया हुआ है del square U del two U upon del X square minus del two U upon del Y square बराबर एक्स स्क्वायर। तो इसे करने के लिए सबसे पहले del two upon del X square को डी स्क्वायर मान लिया, इन दोनों में से you common लेंगे और minus del two upon del Y square को मानेंगे डी डैश का स्क्वायर इंटू you बराबर एक्स स्क्वायर। सबसे पहले ऑक्सिलरी इक्वेशन मानेंगे इसकी, यहाँ पे मानेंगे डी की जगह एम पुट करेंगे और डी डैश की जगह वन पुट करेंगे, तो यहाँ हो जाएगा एम स्क्वायर माइनस वन बराबर जीरो। तो एम स्क्वायर बराबर एक और एम बराबर प्लस माइनस एक, एम के दो मान आगे, इससे सी एफ निकाल लेंगे। सी एफ बराबर जेड एक्स आई जो फर्स्ट में किया था थर्ड ए में वही सेम कर रहे हैं। तो जेड बराबर फाइव वन यानी दोनों अलग अलग है तो वाई प्लस एक्स और plus five two y minus x. अब पी आई निकालेंगे इसका, तो पी आई ये जो दिए हुए ब्रैकेट के अंदर उसी अपॉन मिलेंगे, तो एक बटा D square minus D dash का स्क्वायर इंटू एक्स स्क्वायर, ठीक है, बराबर। अब देखिए नीचे डी डे डी स्क्वायर को कॉमन लेंगे, डी स्क्वायर को कॉमन लिया तो ब्रैकेट में बचा वन माइनस डी डैश का स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर, ऊपर एक्स की पावर एन है, नहीं एक्स स्क्वायर ऊपर, तो एक बटा डी स्क्वायर, अब इस पूरे को ऊपर ले जाएंगे तो इसकी होल पावर माइनस वन हो जाएगी और इस सीरीज को ओपन कर देंगे तो यहाँ आ जाएगा वन प्लस डी डैश का square upon D square into x square. अब एक्स स्क्वायर के अंदर गुणा कराएंगे, x square plus D dash का square upon D square into x square. अब दोनों में से एक्स स्क्वायर ले लेंगे तो एक बटा D square into x square, दो बार समाकलन करेंगे तो एक्स की घात चार बटा बारह और पूर्ण हल हो जाएगा जेड बराबर C F plus P I. C F हमने पहले निकाला था five one bracket y plus x plus five two bracket y minus x plus P I हमारे पास आएगा एक्स की पावर फोर बटा ट्वेल्व। तो ये आंसर हो गया प्रश्न नंबर ए का। उसी प्रकार से दूसरा प्रश्न देखिए, D square minus D D dash minus six D dash का स्क्वायर बराबर एक्स वाई। ऑक्सिलरी इक्वेशन निकालेंगे, डी की जगह एम पुट करेंगे, डी डैश की जगह वन पुट करेंगे, तो m square minus m minus six बराबर जीरो। एम के दो मान आएंगे माइनस दो और तीन, जिससे सी एफ हमारे पास हो जाएगा, सी एफ होगा जेड बराबर five one bracket y plus three x plus five two bracket y minus two x. जो स्टूडेंट नए हैं वो पिछले लेक्चर को अटेंड कीजिए और उसमें सी एफ तक की कहानी बताई हुई है। अब पी आई बराबर हो जाएगा एक बट पी आई बराबर एक्स वाई बटा D square minus D D dash minus six D dash का स्क्वायर। तो ये एक्स वाई क्या है, इक्वल टू के राइट हैंड साइड वाला ऊपर रखना है और, और इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड वाला क्या इसके नीचे रखना है। तो ये दूसरा प्रश्न है। तो आगे देखिए नीचे डी स्क्वायर को कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा one minus D dash upon D minus six D dash का स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर। अब इस पूरे को लेंगे ऊपर तो इसकी whole power minus one, series को ओपन करेंगे तो one plus D D dash plus six D dash का square upon D square plus S one चलता जाएगा एक्स वाई। तो सबसे पहले एक्स वाई को एक बटा डी स्क्वायर गुणा एक्स वाई प्लस एक बटा डी स्क्वायर और इस पूरे ब्रैकेट को लिख दिया और एक्स वाई गुणा कर दिया।
अब इसका दो बार अवकलन समाकलन किया, एक्स क्यूब वाई बटा छः और प्लस यहाँ पे देखिए डी डैश बटा डी क्यूब गुणा x y plus six D dash square D की पावर फोर एक्स वाई, यानी एक बटा डी डैश डी स्क्वायर को अंदर गुणा करवाइए इसके और इन दोनों को अलग अलग कर दिया। तो यहाँ एज it is पड़ा x cube y upon six plus x की power four upon two into three into four, इन दोनों का हल आया है एक्स की power four upon two into three into four, यानी ये गुणा करेंगे तो आएगा चौबीस x cube y upon six plus x की power four upon twenty four. ये हमारा पी एफ आया है, पी आई आया है। और पूर्ण हल होता है जेड बराबर सी एफ प्लस पी आई, तो five one y plus three x plus five two y minus three x plus x cube y upon six plus x की power four upon twenty four. ये हो गया प्रश्न नंबर दो। तो एक प्रश्न और है उसी प्रकार से, तीसरा है two D square minus five D dash D D dash plus two D dash का square into z equal to twenty four y minus x. Auxiliary equation वापस बनाएंगे, डी की जगह एम रखेंगे तो two m square minus five m plus two equal to zero, और इसके दो मूल आएंगे, एम स्क्वायर है तो एम बराबर दो और एक बटा दो, सी एफ आ गया जेड बराबर five one y plus two x plus five two y plus one upon two x. अब इसका निकालेंगे पी आई, तो पी आई बराबर क्या होगा, y upon y minus x upon ये पूरा ब्रैकेट वाला आ जाएगा, यानी इक्वल टू के राइट साइड वाला पूरा आएगा और ब्रैकेट वाला होगा नीचे। तो चौबीस y minus x upon two D square minus five D D dash plus two D dash का स्क्वायर, नीचे से टू डी स्क्वायर को कॉमन ले लिए, पूरा कॉमन लेना है तो यहाँ बचेगा one minus five D dash upon two D plus D dash का स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर, और ऊपर पड़ा है चौबीस वाई माइनस एक्स। अब इस पूरे को लेंगे ऊपर तो इसकी पावर हो जाएगी माइनस वन, इस दो से चौबीस को काट दिया बारह आ गया। अब ये सीरीज ओपन कर दी तो one plus bracket five D dash upon two D minus का डी डैश का square upon D square plus S one चलता जाएगा, बाहर पड़ा है वाई माइनस एक्स और इस बारह को लिख दिया आगे, ठीक है। तो बारह बटा D square y minus x, यानी इस वाई को गुणा कर दिया और इन दोनों को गुणा इससे करवाई, इन दोनों की गुणा इस ब्रैकेट से करवाई, तो बारह बट्टा D square y minus x plus बारह बट्टा D square bracket five D dash upon two D minus D dash का square upon D square bracket y minus x. अब इसका सॉल्यूशन करेंगे, दो बार समाकलन करेंगे तो बारह वाई बटा डी स्क्वायर माइनस बारह एक्स अपॉन डी स्क्वायर, यानी वाई में बारह बटा डी स्क्वायर की गुणा करें उसके बाद में एक्स में करवाई गुणा इसकी। फिर यहाँ पे देखिए सॉल्यूशन, इन दोनों को वापस इसका और इसकी गुणा इसमें करवाएंगे और इन दोनों की गुणा इसमें करवाएंगे, तो तीस डी डैश बटा D cube y minus x minus बारह डी डैश का स्क्वायर अपॉन डी की power four into y minus x.
तो यहाँ देखिए twelve y x square upon two minus का twelve x cube upon six plus thirty upon d cube और माइनस इसका आ गया ज़ीरो। तो six x square y minus two x cube plus thirty bracket x cube upon six, तो six x square y minus two x cube plus five x cube, तो six y x square plus three x cube, ये है पी आई। इसका अभिष्ट हल है वाई प्लस वाई बराबर C F plus P I, तो वाई बराबर C F plus P I, तो वाई बराबर five one y plus two x plus five two two y plus x plus six y x square plus three x cube. ये आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्ड का। और चौथा उसी प्रकार से चौथा दिया हुआ है, चौथे में d square minus two d d dash plus d dash का square into z equal to twelve x y. Auxiliary equation निकालेंगे, डी की जगह एम, डी डैश की जगह वन पुट करेंगे, m square minus two m plus one equal to zero. इसके एम के दो मान आएंगे, एक और एक, दोनों बराबर है, तो सी एफ आएगा जेड बराबर five one y plus x plus x five two y plus x. अब पी आई निकालेंगे, पी आई बराबर एक बटा d square minus two d dash plus d dash का square into twelve x y. नीचे से डी स्क्वायर कॉमन लेंगे तो one minus two d dash upon d plus d dash का स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर और इंटू ट्वेल्व एक्स वाई। इस पूरे को ऊपर लेंगे तो इसकी पावर हो जाएगी माइनस वन। अब इसकी सीरीज ओपन करेंगे तो one plus two d d dash minus d dash का स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर और इंटू ट्वेल्व एक्स है। अब इन दोनों की गुणा एक में कराएंगे, इन दोनों की गुणा इस ब्रैकेट में कराएंगे, तो एक बटा डी स्क्वायर बारह एक्स वाई प्लस दो बटा डी क्यूब डी डैश बारह x y minus d dash का स्क्वायर बटा डी की पावर फोर बारह एक्स वाई, तो टू एक्स क्यूब वाई आ गया और यहाँ पे प्लस ट्वेंटी फोर एक्स की power four upon two into three into four, ये कट गया पूरा, एक्स की पावर फोर बचा, तो two x cube into y plus x की पावर फोर, तो जेड बराबर C F plus P I होता है, तो five one x plus y plus x five two x plus y plus two x cube y plus x की पावर फोर, ये चौथे का आंसर है। पांचवा प्रश्न है del two z upon del x square plus three del square z upon del x del y plus two del square z upon del y square equal to two x plus three y. अब del square upon del x square को डी स्क्वायर लिखेंगे, इन तीनों में से जेड कॉमन लेंगे और यहाँ आ जाएगा थ्री और डेल अपॉन डेल एक्स का हो जाएगा डी और डी डैश और यहाँ हो जाएगा टू डी डैश का स्क्वायर बराबर two x plus three y. सबसे पहले इसकी सहायक समीकरण बनेगी auxiliary equation, m square plus three m plus two equal to zero, m के दो मान माइनस वन और माइनस टू, तो सी एफ आएगा इसका जेड बराबर Phi one y minus x plus phi two y minus two x. P I होगा two x plus three y upon d square plus three d d dash plus d dash का स्क्वायर। तो नीचे से डी स्क्वायर कॉमन लेंगे तो one plus three d dash upon d plus two d dash का स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर। अब इस पूरे को ऊपर ले जाएंगे, इसकी पावर माइनस वन होगी और इस सीरीज को ओपन कर देंगे तो one minus three d dash upon d minus का टू डी डैश का square upon d square into two x plus three y. तब सॉल्व करेंगे एक बटा डी स्क्वायर और two x plus three y को मल्टीप्लाई करके वन में मल्टीप्लाई करवाएंगे, उसके बाद इसमें, उसके बाद इसमें। तो two x cube upon two into three plus three y x square upon two minus का थ्री टू एक्स की power four upon two into three into, ये नहीं, ये इतना ही होगा। इसे सॉल्व किया x cube upon three plus three upon two x square y, तो x cube upon three plus three upon two x square y minus का three into three into x. तो ये आ गया P I, y equal to C F plus P I. तो y equal to five one y minus x plus five two y minus two x plus x cube upon three plus three upon two x square y minus nine x. ये है question number fifth. Next question number six आपके आ रहे हैं del cube z upon del x square into del y minus का two del cube z upon del x del y का square plus three del cube z upon del y cube equal to one upon x square. यहाँ से तीनों से लेंगे जेड को कॉमन और यहाँ बनेगा del upon del square upon del x square, तो d square into d dash minus two d d dash का स्क्वायर प्लस थ्री डी डैश का cube into z equal to one upon x square. Auxiliary equation बनेगी m square minus two m plus one equal to zero. M के दो मान वन और वन, सी एफ आएगा five one y plus x plus x five two y plus x plus five three x. P I के क्या होगा इसका one upon d d dash का whole square into y upon x square. इन दोनों में से डी स्क्वायर को कॉमन लेंगे क्योंकि इसका स्क्वायर है, तो डी स्क्वायर को कॉमन लिया तो one minus d dash upon d का होल स्क्वायर, अब ये ऊपर जाएगा तो इसकी होल पावर माइनस टू हो जाएगी। अब इसे ओपन करेंगे तो एक बटा d square one plus two d d one plus two d dash upon d और वाई अपॉन एक्स स्क्वायर। अब देखिए इन दोनों की गुणा कराएंगे इससे और इन दोनों की गुणा कराएंगे इससे, तो y upon d square x की power minus two plus two upon d x की पावर माइनस टू, तो माइनस का y log x plus two bracket minus का वन अपॉन एक्स। तो अब इस टल क्या होगा y equal to C F plus P I, तो सी एफ आया इसका five one y plus x plus x five two y plus x plus five three x और ये है पी आई माइनस का वाई लॉग एक्स माइनस का टू अपॉन एक्स। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है। अब क्वेश्चन नंबर सातवां आपके दिया हुआ है।
क्वेश्चन नंबर सातवां आपके D cube minus seven D D dash का cube minus six D dash का square into z equal to x square plus x y square plus y cube. Auxiliary equation बनेगी m cube minus seven m minus six equal to zero. तो तीन आ रहे इसमें, तो इसमें एक ऐसी वैल्यू पुट करो कि इसकी वैल्यू है वो ज़ीरो हो जाए, यानी इन तीनों को सोल्व करें तो राइट हैंड साइड के बराबर आ जाए, यानी ज़ीरो आ जाए। तो इसमें माइनस वन पुट किया तो इन तीनों को अगर माइनस सॉल्व करेंगे तो आएगा ज़ीरो। तो m प्लस वन के तीन गुणनखंड यहाँ पे लिख दिए और उसके बाद एम स्क्वायर से गुणा कराई, माइनस एम से गुणा कराई और माइनस सिक्स से गुणा कराई। Inside of the bracket m plus one, outside of the bracket m square minus m minus six, यानी एक मूल तो हो गया माइनस वन और इससे दो मूल आ जाएंगे माइनस तीन और तीन और माइनस दो। अब देखिए एम के तीन मूल हो गए तीन माइनस एक माइनस दो और सी एफ हो जाएगा five one y plus three x plus five two y minus x plus five three y minus two x. अब पी आई देखिए इस तरफ है वो उस उसे ऊपर लिखेंगे और इसको नीचे लिखेंगे उसके। तो x square plus x y square plus y cube upon D cube minus seven D D dash cube minus six D dash का स्क्वायर, नीचे से डी क्यूब कॉमन लेंगे one minus seven D dash का cube upon D square minus six D dash का स्क्वायर अपॉन डी क्यूब, इसकी ऑल पावर वन है, इसे ऊपर लेंगे तो माइनस वन होगी इसकी ऑल पावर। अब इस सीरीज को ओपन कर दिया तो one plus seven D dash का cube upon D square plus six D dash का स्क्वायर अपॉन डी क्यूब, यहाँ तक आगे, और ब्रैकेट में x square plus x y square plus y cube. अब देखिए इन दोनों को गुणा कराएंगे सबसे पहले, उसके बाद एक से गुणा कराएंगे दोनों की, और उसके बाद इन दोनों की इससे गुणा कराएंगे, इन दोनों की इससे गुणा कराएंगे। तो हमारे पास आ रहा है, देखिए सोल्व कर लीजिएगा, यही आएगा x की power five upon three into four into five plus y square x की power four upon two into three into four plus y cube x cube upon two into three plus seven into six x square upon two plus six into x की power four upon two into three into four plus six into six y x cube upon two into three. तो इसे सॉल्व किया तो एक्स की power five upon sixty plus y plus one plus y square x की power four upon twenty four plus y square plus one x cube y upon six plus twenty one x square, ये आ गया इसका पी आई। यानी आगे और सॉल्व करना पड़ेगा, तो आप लोग आधे इसको सॉल्व कर लेना और दोनों को सी एफ और पी आई को दोनों को जोड़ लेना, सी एफ और पी आई को दोनों को जोड़ लेना, तो आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। तो ये आपकी एक्सरसाइज थर्ड भी कंप्लीट होती है। धन्यवाद, और नेक्स्ट वीडियो में करेंगे थर्ड सी को।